दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाला है क्योंकि आज तक आपने यूट्यूब और सोशल मीडिया पर बहुत से ब्लॉगर्स के सक्सेसफुल और महीनों में लाखों रुपए कैसे कमाए ऐसी वीडियोस देखी होंगी, लेकिन आज Decoding Blogging चैनल पर पहली बार एक Female Blogger अपनी अनसक्सेसफुल स्टोरी बताने वाली है। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि हमें किस नीश में नहीं आना चाहिए और उन्होंने ऐसी क्या गलतियां की फेक गुरुज के चक्कर में आके, उन सभी पे भी हम बात करेंगे। दरअसल मैंने इंस्टाग्राम पर एक स्टोरी पोस्ट की थी जिसे रीड करने पर उन Female Blogger ने मुझे मैसेज किया और फेस ना रिवील करने की रिक्वेस्ट के साथ आज वो हमारे साथ पॉडकास्ट के लिए तैयार हो गई हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के आज का पॉडकास्ट। ओके, तो साईश्री जी आपका बहुत बहुत स्वागत है Decoding Blogging चैनल पर। अ, सबसे पहले मैं चाहता हूं कि आप इंट्रोडक्शन दीजिए हमारे सारी ऑडियंस को कि आप कहां से हैं और आपको blogging के बारे में पहले कब पता चला।
ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल तो थैंक्स टू फॉर यू कि आपने मुझे इनवाइट किया। मेरा नाम साईश्री है, मैं इंदौर से हूँ। मैं प्रोफेशन से एक ऑथर हूँ एंड कंटेंट क्रिएटर हूँ।
तो कितने साल हो गए आपको फील्ड में?
एक्चुअली मैं कंटेंट एज ए कंटेंट क्रिएटर मैं म्यूजिक एल्बम एडिट करती हूँ, वेडिंग सिनेमैटिक्स एडिट करती हूँ एंड इन्फ्लुएंसर्स की रील्स भी हम लोग उसमें डील करते हैं।
अरे वाह,
इसमें हमारी पूरी प्रोफेशनल टीम है।
गुड गुड गुड, बहुत। तो आपको blogging का कब पता चला?
एक्चुअली देखिए, काम सभी का प्रॉपर तरीके से चल रहा था, लेकिन जब लॉकडाउन आया तो सारे प्रोफेशंस डाउन हो, तो उसी टाइम पे मैंने कुछ सर्च किया कि यार ऑनलाइन अर्निंग स्टार्ट कर सकते हैं। तो मैं ऑथर हूँ, मुझे राइटिंग का भी शौक है इसे, तो फिर मैंने blogging का सर्च मुझे लॉकडाउन में हाँ हाँ यूट्यूब पर मैंने blogging के बारे में देखा था वहां पर।
कि यूट्यूब पे आपने सर्च किया? कोविड शायद 19 में आया था, 19-20 में, है ना? तो उस वक्त इतने क्रिएटर्स नहीं थे blogging में, जो छोटे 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 आजकल बहुत सारे हो गए हैं चैनल्स। तो तब आपने जब blogging का सर्च किया था यूट्यूब पे, तो आपको फर्स्ट किसकी वीडियो दिखी?
हम्म। एक्चुअली मैंने स्टार्टिंग जो ने- मैंने blogging के बारे में देखा था वो टेक्नो वेदांत चैनल से देखा था। वहां पे मुझे बहुत हेल्पफुल इंफॉर्मेशन भी मिली थी।
अच्छा, ठीक है। हम्म, हम्म, हम्म।
एंड फिर उसके बाद मैंने सतीश के वीडियोस, पवन अग्रवाल जी के वीडियोस देखे थे। उनका तो मैंने लेटेस्ट देखना शुरू किया कुछ पाँच एक महीने पहले से।
तो क्या पता चला आपको blogging क्या चीज होती है?
देखिए, blogging के बारे में क्लियरिटी मुझे अ, अगर मैं ट्रूली बोलूँ तो मुझे जब मैंने Decoding Blogging का चैनल देखा था तभी मुझे क्लियर हुआ कि blogging एक्चुअली होती क्या है।
हाँ जी, हाँ जी।
उसके पहले तो हर कोई भ्रमित ही कर रहा था हमें कि ऐसा कर लो वैसा कर लो, तो कभी इस दिशा में जाए कभी उस दिशा में जाए।
ओके। क्या परसेप्शन बना हुआ था आपका इस चैनल से पहले जो आपने वीडियोस जितनी भी देखी? क्योंकि मैं आपसे ये सवाल इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि अ, ज़्यादातर जितने मैंने चैनल्स अभी कुछ मैंने बहुत कम चैनल्स की बात की है अपनी अ, पुरानी वाली वीडियोस में, जैसे राहुल उपमन्यु हो गए या कोई और हो गए, क्योंकि इन लोगों की जो थंबनेल्स जब मैं देखता हूँ, और भी बहुत सारे ऐसे क्रिएटर्स हैं, उनके थंबनेल्स पे ज़्यादातर कई बार स्टूडेंट्स को, हाउसवाइफ्स को और इधर-उधर जो भी वल्नरेबल जो कैटेगरी होती है हमारे उसमें, है ना, उनको टारगेट किया जाता है। उनको इस तरह बताया जाता है कि आप अपने ये सपने पूरे कर सकते हो, वो सपने पूरे कर सकते हो, एक ब्लॉग बस क्रिएट करना है होस्टिंग लेके। तो इसलिए मैं आपसे ये समझना चाहता हूँ कि जब आपने पहली बार blogging के बारे में सुना और जब देखा, वीडियोस देखी, चाहे किसी भी क्रिएटर की, तो एक फर्स्ट परसेप्शन क्या बना आपका कि blogging kya hai, वो मुझे बताइए।
फ़र्स्ट ऑफ ऑल मेरा जो पर्पस इस इंटरव्यू को अ, मुझे बताने का मेरा पर्पस ये है कि जो गलतियाँ मैंने अपनी लाइफ टाइम में करी है blogging फील्ड में पिछले 2-4 सालों के अंदर एंड जो मेरा पैसा वेस्ट हुआ है, टाइम मेरा जो वेस्ट हुआ है, तो मैं चाहती हूँ कि जो हमारा यूथ है, जो इसमें सोच रहा है कि हमें स्टार्टिंग करनी है, तो उनका वो टाइम और पैसा वेस्ट ना हो।
हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी। बिल्कुल। बिल्कुल। हुँ, हुँ, हुँ।
एंड जनरली क्या हुआ था कि मैंने जब अ, वीडियोज़ देखना शुरू किए थे, तो फिर मुझे यही बताया गया था कि आप महीने के लाख रुपए अर्न कर सकते हो, पैसिव इनकम अर्न कर सकते हो।
हाँ जी।
तो मेरा तो जो मेन अ, इसका पर्पस था कि पैसिव इनकम मुझे यहाँ से मिल सकती।
बिल्कुल, बिल्कुल। स- हर कोई ये सोचता है।
लेकिन अगेन वो एक हाँ, लेकिन एक्चुअली जब मुझे अ, जब उसमें फ़ैमिलियराइज़ हुई मैं इस चीज़ से, तो मुझे समझ में आया कि पैसिव इनकम नाम की कोई चीज़ ही नहीं होती।
ओके।
कब गूगल के कौन-सा कोर अपडेट आ जाए एंड आपकी जो अच्छे खासे ट्रैफ़िक वाली वेबसाइट है वो क्रैश हो जाती है।
बिल्कुल, बिल्कुल, ये चीज़ मैंने अपनी एक वीडियो में भी बताई थी कि गूगल हो गया, कोई और हो गया, ये आप इनकी एक अपडेट पे आपका पूरा करियर डिपेंड करता है, सिर्फ एक करियर पे, एक अपडेट उड़ भी सकता है, चल भी सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो ये बहुत ज़रूरी है यूथ के लिए। मैंने मेरे पास कई सारे ऐसे स्टूडेंट्स के भी मैसेज आते हैं इंस्टाग्राम पे जो कहते हैं कि भैया हमने 11th क्लास की पढ़ाई बीच में छोड़ दी, 12th की छोड़ दी और हम blogging में घुस गए।
हुँ, हुँ।
उन्हें ये ही नहीं पता कि आपका एम्प्लॉयर कौन है, क्योंकि जब हम जॉब करते हैं तो हमारे पास एक एम्प्लॉयर होता है, चाहे आप बैंक में जाते हो या किसी भी सरकारी जॉब करते हो, प्राइवेट भी करते हो, आपके ऊपर एक एम्प्लॉयर है जो आपको दिखता है, आप उससे बात कर सकते हो, बोल सकते हो, वो ऐसी झटके से आपको निकाल नहीं देगा, है ना।
हुँ, हुँ।
लेकिन यहाँ पर आपका पूरी वेबसाइट, सब कुछ, पूरा सब करियर आपका एक अपडेट पे डिपेंड होता है। एक चीज आप और मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, क्योंकि आप ऑथर हो, है ना, तो आप इस चीज को बहुत अच्छे से समझ सकते हो, इस साइकोलॉजी पीछे की समझ सकते हो आप।
हुँ, हुँ।
मेरा सवाल ये है कि जितने भी क्रिएटर्स हैं, है ना, जितनी आपने वीडियोस देखी, चाहे सतीश के वीडियोस, पवन अग्रवाल, जो भी हो गया, हर कोई अपनी वीडियो में एक लाइन जरूर बोल देता है लास्ट में, इस तरीके से आप ये कमा सकते हो, लेकिन आपको मेहनत बहुत करनी पड़ेगी, आपको ये करना पड़ेगा, वो करना पड़ेगा।
हुँ, हुँ।
तो क्या आप इसको एक रिवर्स साइकोलॉजी समझते हो या ऐसा कुछ मानते हो कि एक वो चीज होती है जो मैंने स्टार्टिंग में भी अपनी वीडियोस में बताई थी कि आपने अपनी कोई चीज देनी है, उसके साथ एक लेबल ये लगा लो, लगा दो कि आपको मेहनत बहुत करनी पड़ेगी, तो उस चीज पे जो, जो भी मतलब, अ, देखते हैं, लेकिन ये चीज नहीं कोई बताता कितनी करनी पड़ेगी, कैसे करनी पड़ेगी, छोटे-छोटे क्या इश्यूज आएंगे उसके अंदर और step by step, day by day क्या-क्या इश्यूज आएंगे, वो चीज छुपा के रखी जाती है।
एग्ज़ैक्टली देखिए यहाँ पे पहली बात तो ये कि कोई भी क्रिएटर हो, मैं मुझे किसी को टारगेट नहीं करना है और हर कोई अपनी दुकान लेके बैठा है और हर कोई चाहता है कि मेरा सामान बिके। बट यहाँ पे एज़ अ यूज़र हमें जजमेंट लगाना है कि हमें वो प्रोडक्ट सही है, हमारे लायक है कि नहीं है, हमें फ्यूचर्स के बेनिफिट्स होंगे, मतलब सारे क्रॉस चेक एंड सबसे बेस्ट चीज़ यहाँ पर एक चीज़ इंपॉर्टेंट है कि एक कम्युनिटी जो है, एक सही कम्युनिटी में हमें ज्वाइन होना बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
नहीं तो अदरवाइज़ क्या होता है कि जैसे मैंने मेरे कहना चाहिए कि 4 इयर्स मैंने blogging के अंदर मेरे वेस्ट हो गए।
बिल्कुल।
हालाँकि वेस्ट तो नहीं कह सकते क्योंकि मैंने बहुत कुछ सीखा भी है, बट मुझे उससे कुछ रिजल्ट्स नहीं मिले।
हाँ जी, हाँ जी।
तो जो भी जो बता रहा है वो बताए, लेकिन हमारा परसेप्शन क्लियर होना चाहिए कि हमें किससे कनेक्ट होना है और किससे कनेक्ट नहीं होना है। तो एक साइकोलॉजी आप मान लो कि जो quick get money per month एक लाख रुपए का जो टैग दिखता है ना थंबनेल के ऊपर, उसको आप लेके अट्रैक्ट मत हो, उसको लेके आप ग्रीडी ना हो। एक माइंड में बिठा लो कि आपको हर चीज करनी है तो आपको अच्छे तरीके से सीखना जरूरी है, उसको टाइम देना जरूरी है, तभी आप उससे अर्निंग कर सकते। अगर आप किसी का वीडियो देख लेते हो कि हमें लाख रुपए महीने का आ रहा है, तो उसका बैकग्राउंड आप समझो कि उनके पीछे बहुत बड़ी टीम खड़ी है। यहाँ पर एक जो इंडिविजुअल जो न्यू कमर होता है उसको पहले blogging की बीज समझने में उसको साल दो साल निकल जाता है।
बिल्कुल। मेरा एक पर एक मेन जो मोटिव था आपको बुलाने का, क्योंकि मैंने कई सारे जो इंस्टाग्राम पे मेरे साथ कनेक्टेड हैं कुछ लोग, मैंने सभी से स्टोरी डालकर ये पूछा था किस किस ने होस्टिंग ली इन्फ्लुएंस होके और किन को कौन कौन फेल हो गए। तो मेरे पास बहुत सारे लोगों के मैसेज आए थे, बट मैंने मेरा आपको सिलेक्ट करने का मेन जो उद्देश्य था वो यही था कि जितने भी आज तक चैनल्स मैंने देखे हैं यूट्यूब पे blogging के, उसमें जो फीमेल क्रिएटर्स हैं वो बहुत कम है, इंडिया में तो है ही नहीं, और सक्सेसफुल और अनसक्सेसफुल स्टोरीज सामने नहीं आ पाती। कितने ही मैंने जो बड़े यूट्यूब चैनल्स हैं जो blogging के बारे में बताते हैं, उनके कमेंट्स जब मैं पढ़ता हूँ रिसर्च वर्क के लिए, तो मुझे वहां पे बहुत सारे जो फीमेल जैसे स्टूडेंट हो गई, कोई कोई हाउसवाइफ हो गई, कोई वर्किंग हो गई, कोई नॉन वर्किंग हो गई, उन लोगों का तो स्पेस ही नहीं है, उन लोगों का स्पेस बिल्कुल खत्म है। टेलीग्राम हो गया, फेसबुक हो गया, या तो उनकी कम्युनिटी बाहर नहीं आ रही है ना, या तो उनको स्पेस नहीं मिला या कुछ, ताकि वो भी खुल के पूछ पाए, बात कर पाए। हर जगह सिर्फ आपने ये चीज नोट आपने ये चीज नोट की है जो मैं बता रहा हूँ?
हाँ, एक्चुअली बेसिकली मेन चीज ये होता है कि एक तो फीमेल्स इंट्रोवर्ट होती है, दूसरा फिर एक प्रॉपर कम्युनिटी अगर मिल जाए ना तो फिर वो प्रॉपर वे में बाहर आ सकती है।
हाँ, हाँ, बिल्कुल।
एंड जनरली फीमेल्स को तो बस यही दिखता है कि इंस्टाग्राम के ऊपर आप रील्स बना लो, कोई फैशन प्रोडक्ट प्रमोट कर लो, वही चीज है।
अभी मैंने मैं उम्मीद करता हूँ कि हाँ, इस पॉडकास्ट के बाद और भी जो अगर कोई फीमेल है ऐसी, कोई हाउसवाइफ हो गई, स्टूडेंट हो गई या कोई और हो गई, जिनके साथ चाहे उनकी कोई सक्सेस स्टोरी है या अनसक्सेसफुल भी हुई है, तो वो बताएंगी, है ना। क्योंकि आप जब बार-बार किसी एक कम्युनिटी के ही सक्सेसफुल स्टोरीज या अनसक्सेसफुल स्टोरीज को सुनते रहोगे ना, तो फिर जो पिछड़ा है, मतलब पिछड़े का कहने का मतलब है जो सामने नहीं आ पा रहा या फिर जिसको स्टेज नहीं मिल पा रहा, तो वो सोचता है यार कि इसमें तो सारे बॉयज ही हैं या फिर स्टूडेंट्स ही हैं या फिर सारे मेल्स ही हैं जो इस फील्ड में आ रहे हैं या सक्सेसफुल हो रहे हैं या फिर अनसक्सेसफुल हो रहे हैं, कोई हमारी कैटेगरी का नहीं है। तो मेन मोटिव मेरा यही था। अच्छा, मैं आपसे अब नेक्स्ट ये पूछना चाहता हूँ कि आपने जब blogging की वीडियोस देखना शुरू किया तो अभी तक आपने क्या सीखा है?
हम्म।
हाँ जी, हाँ जी।
तो मैंने फर्स्टली जो है ब्लॉगर से मैंने वेबसाइट स्टार्ट की थी, लेकिन फिर क्या हुआ कि कुछ फेक गुरुज के चक्कर में आके उन्होंने मुझे जो जनरली डराया जाता है, इमोशनली ब्लैकमेल किया जाता है कि blogging ब्लॉगर के ऊपर आपका जो है, हाँ एग्जैक्टली, कि ब्लॉगर के ऊपर जो है वेबसाइट रैंक नहीं करती है, उस पर सिक्योर नहीं होता है एंड फिर अर्निंग्स नहीं होती।
हम्म, हम्म, हम्म। कि वो ब्लॉग पोस्ट पे रैंक नहीं होगा। हम्म, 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 हम्म।
तो फिर मैंने उस चक्कर में आके डोमेन भी खरीद लिया और होस्टिंग भी ले ली।
अच्छा, होस्टिंग आपने अ, किस किसकी वीडियो देख के खरीदी थी?
मैंने एक्चुअली पवन अग्रवाल जी का भी देखा था, लेकिन मैंने जो होस्टिंग ली थी मैंने वो सतीश के वीडियो जी के इससे ली थी, लिंक से ली।
ओके, तो फिर आपको जैसे वो बत कहते हैं कि आपको $1000 तक के प्रीमियम थीम्स और प्लगइन्स मिलेंगी, तो वो आपको मिले थे?
हाँ, मिली तो थी लेकिन बाद में समझ में आया कि वो प्लगइन्स जो है बाद में अपग्रेडेबल ही नहीं है। हर 2 दिन के अंदर वो अ, वर्डप्रेस अ, एक नोटिस दे देता है कि आपका ये प्लगइन अपडेट
ओके, तो आपने ये होस्टिंग अ, कब खरीदी?
के बाद मैंने आई थिंक लास्ट एक 1 डेढ़ साल हो गया मैंने ये होस्टिंग ली है।
तो जैसे म मैंने ना जो एक वीडियो बनाई थी अ, शायद दूसरी या तीसरी होगी जिसमें मैंने बताया था कि जो $1000 की बात करते हैं वो शायद एक $1000 तक के नहीं होते। बक बट उसके बाद कुछ नए उन्होंने ऐड किए थे, मुझे किसी ने भेजा था स्क्रीनशॉट वगैरह, तो उसमें वो काफ़ी सारे टेम्पलेट्स दे रहे हैं, है ना? एलिमेंटर के। तो जब आपने अ, होस्टिंग ली और आपको सारे प्रीमियम टेम्पलेट्स वगैरह सब कुछ मिला, तो क्या आपको कोई सपोर्ट मिला ऐसा या फिर आपको वो जो भी चीज़ मिली थी, प्लगइन्स मिले या टेम्पलेट्स मिले, थीम्स मिली, क्या आपको वो यूज़ करना आता था उस टाइम?
हुँ, हुँ। नहीं, एक्चुअली देखिए यहाँ पे 2 चीज़ें हैं, मुझे सिर्फ़ लिंक सेंड की गई थी ईमेल के ज़रिए, जहाँ से मुझे वो सारे अ, डाटा एंड वो सब मिल गया था।
ओके।
लेकिन मैंने 2 साल में अ, सब चीज़ सीख ली।
ओके, ठीक है।
एक्चुअली देखो मैं एक कंटेंट क्रिएटर हूँ एंड डिज़ाइनर भी हूँ, तो मुझे वेबसाइट ग्राफिक डिज़ाइन करने भी आता है।
ठीक है, ठीक है। हाँ जी।
मैंने ना कोई अ, प्रीमियम टेम्पलेट वगैरह यूज़ नहीं किया है। मैंने जो मेरी वेबसाइट बनाई है वो ज़ीरो से डिज़ाइन किया है मैंने अ, खुद ने डिज़ाइन किया है।
हुँ, हुँ।
मैंने जनरेट प्रेस का जो फ्री आता है उसी को यूज़ किया है एंड वहाँ से ज़ीरो से मैंने उसको डिज़ाइन करना शुरू कर दिया था।
तो जो आपको प्लगइन और थीम्स मिले या टेम्पलेट मिले, मतलब वो आपके काम नहीं आए, आपने खुद आप आपने जो भी सीखा, खुद से जो भी सीखा, उसी से आपने क्रिएट की अपनी वेबसाइट।
हाँ, मैंने यूट्यूब पे ट्यूटोरियल्स देख-देख के मैंने मेरा वेबसाइट में डिज़ाइन कर लिया।
तो मैं मैं यहाँ पे ना एक चीज़ ऐड ये करना चाहूँगा कि अ, कुछ लोगों की ये गलतफ़हमी हो जाती है कि मैं होस्टिंग बेचने के या फिर होस्टिंग को प्रमोट करने के खिलाफ हूँ। बिल्कुल ऐसा ऐसा नहीं है। होस्टिंग को अगर आप एक सही तरीके से प्रमोट करते हो क्योंकि देखो blogging और affiliate marketing ये दोनों कनेक्टेड हैं। तो अगर कोई होस्टिंग अपनी प्रमोट करता है तो उसे तो उसे करनी चाहिए, कोई इसमें प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन वो सही तरीके से अ, प्रमोट करे, है ना? वो आपको कोई सर्विस दे सकता है या सही बोल देगा तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
एग्ज़ैक्टली मैं
बट आप किसी को ये बोलो, आप इनसे खरीद लो तो अ, आपको गुडीज़ मिलेंगी, तो वो एक एक्स्ट्रा ना एक एक लॉलीपॉप के जैसा मुझे लगता है कि आप एक एक्स्ट्रा उसको लॉलीपॉप दिखा रहे हो।
एग्ज़ैक्टली सही बात।
हाँ जी, हाँ जी।
यहाँ पर मैं एक एग्ज़ाम्पल से आपके पॉइंट को और क्लैरिफ़ाई करना चाहती हूँ।
हाँ, बिल्कुल। हाँ जी।
देखिए एक्चुअली एक्चुअली होता क्या है कि कोई इंसान अगर ये दिखा रहा है कि मेरे पास बीएमडब्ल्यू है, तो वो उसका स्टेटस है एंड वो उसको मेंटेन कर पा रहा है।
हाँ जी, हाँ जी।
बट इसका मीनिंग ये नहीं कि आप भी बीएमडब्ल्यू के पीछे पड़ क्यों?
बिल्कुल।
क्योंकि बीएमडब्ल्यू का मेंटेनेंस एंड उसको एक्सपेंसेस उसके जो होते हैं, वो आपका पॉकेट अलाउ करता है या नहीं करता है, वो एक इम्पोर्टेंट थिंग।
सही बात।
मतलब कहने का ये है कि जो आपको ये कह रहा है कि भई होस्टिंग ले लो, blogging अ, डोमेन ले लो, तो वो उनके लिए मामूली बात है कि एक लॉलीपॉप खरीदने के जैसा है।
बिल्कुल।
बट क्या एक नॉर्मल इंसान, नॉर्मल स्टूडेंट जो अपने पेरेंट्स के ऊपर डिपेंडेंट है पैसों के लिए, तो क्या वो उसको एक बार तो परचेज़ कर लेगा, बट नेक्स्ट ईयर जब रिन्यूअल आएगा और उसको साल भर में कोई अर्निंग्स नहीं होगी, तो क्या वो उसको बियर कर सकता है?
बिल्कुल।
एक बड़ा क्वेश्चन है।
बिल्कुल, सही बात है और इसीलिए बहुत सारे blogging शुरू करते हैं, वो डिप्रेशन में भी चले जाते हैं कई बार, स्ट्रेस हो जाता है उनको कि मैंने पूरा साल ये कर दिया और मेरा टाइम भी गया और पैसे भी गए। ठीक है, तो अ, साईश्री जी मैं अभी आपको हाँ जी, हाँ जी।
एक्चुअली यहाँ पे ना एक पॉइंट और ऐड करना था यहाँ पे।
बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ जी।
एक्चुअली ना गलती गलती व्यूअर्स की हो जाती है, वो ग्रीड में आ जाते हैं, वो देखते हैं कि भाई महीने के लाख रुपए वाला थंबनेल देख लेते हैं और उनके दिमाग में वही चलता है।
बिल्कुल सही बात है आपकी।
बट ये चीज़ बट ना यहाँ पर एक चीज़ अंडरस्टैंड करना बहुत ज़रूरी है कि आपको उस मुकाम तक पहुँचने के लिए बहुत तगड़ी टीम चाहिए, बहुत अच्छा नॉलेज चाहिए और कंसिस्टेंट मेहनत चाहिए।
बिल्कुल सही बात है। बिल्कुल, बिल्कुल।
एंड तब जाके आप वो अर्निंग अचीव कर सकते। अगर आप ये सोच सकते हो कि मैं होस्टिंग ले लेता हूँ और मैं 6 महीने में साल मही भर के अंदर मैं एडसेंस के लिए अप्लाई कर दूँगा और मुझे लाख रुपए आना लग जाएगा, तो ये ना एक शीशा होता है उसके ऊपर पत्थर मारने के बराबर।
बिल्कुल सही बात है आपकी। अ, जो बिगिनर्स हैं, बिल्कुल बिगिनर्स हैं, उनको एक चीज़ ये बताना चाहता हूँ कि आपको जस जिस तरह आप डिग्री करते हो या डिप्लोमा करते हो या कोई भी कोर्स करते हो, आप ये समझ लो कि आपको साल, 2 साल, 3 साल तो सीखने में ही लग जाएगा क्योंकि blogging का जो सिलेबस है ना, वो किसी ने आपको बताया नहीं कभी कि blogging के अंदर क्या-क्या सीखना पड़ता है, क्या-क्या खुद से करना पड़ता है। अब आपने ये चीज़ बताई, बहुत अच्छी पॉइंट आउट की कि व्यूअर्स की भी यहाँ पे एक गलती ये हो जाती है कि वो लालच में फँस जाते हैं और ये ये को ये कंटेंट क्रिएशन की यूएसपी आप बहुत अच्छे से आप समझोगे इस चीज़ को क्योंकि आप भी कंटेंट क्रिएटर हो। ये हुक जनरेट करने वाली चीज़ें होती हैं, बताने वाली चीज़ें होती हैं, क्लिक बेट्स वाली चीज़ें होती हैं, तो ये जानबूझ के ही होती हैं ताकि व्यूज़ मिले, है ना?
हुँ।
और इसीलिए जो जेन्युइन कंटेंट क्रिएटर है blogging में भी, उनकी वीडियोज़ कोई नहीं देखता क्योंकि उनकी वीडियोज़ बोरिंग लगती हैं, क्योंकि वो अपनी वीडियोज़ में ना महँगी गाड़ियाँ दिखाते हैं, ना बहुत बड़ी-बड़ी अर्निंग्स दिखाते हैं, है ना? ना डैशबोर्ड दिखाते हैं कि हमारे इतने पैसे बने, उतने पैसे बने और उनकी वीडियोज़ वायरल भी नहीं होती, कोई देखता भी नहीं, उनकी बोरिंग लगती है। उन्हें लगता है नए नए क्रिएट अ, जो व्यूअर्स होते हैं उनको लगता है कि यार ये तो वैसे ही पागल बना रहा है और वहाँ पे इतनी अर्निंग हो रही है।
एक्चुअली देखिए ज जो पहले भी आपने बताया था कि 2-3 होस्टिंग डोमेन ले लो, तो यही गलती मैंने भी करी। मैंने भी अ, किसी का वीडियो देखकर हालाँकि मैंने नया डोमेन तो नहीं लिया, बट मैंने क्या किया, मैंने इसी का सब डोमेन क्रिएट कर लिया।
अच्छा, ठीक है।
हाँ, तो उसमें क्या हुआ कि एक्चुअली आप ये समझिए कि आप आपके माइंड को डाइवर्ट कर रहे हो और आप एक ही दिशा में काम नहीं करोगे तो आप अ, भ्रमित हो जाओगे, नहीं कर पाओगे।
अ, चलिए साईश्री जी अब आपकी वेबसाइट पे हम बात कर लेते हैं ना थोड़ी। अच्छा, तो ये आपकी अ, वेबसाइट है साईश्री जी की। आपने जैसे मुझे स्टार्टिंग में बताया कि आप ऑथर हो, music album, wedding अ, सिनेमैटिक इन्फ्लुएंसर वगैरह ये सारा आप काम संभाल रहे हो, कर रहे हो।
हुँ, हुँ।
तो आपने ये फाइनेंस नीश क्यों सिलेक्ट की? मुझे सबसे पहले ये जानना है आपसे।
ये मैंने फाइनेंस इसलिए चुन लिया क्योंकि मैंने इनिशियली जिनके भी वीडियोज़ देखे थे ना, उन्होंने मुझे उनकी वीडियोज़ में यही बताया था कि भाई फाइनेंस नीश के अंदर एंड उसके अंदर इनिशियली बहुत सारे एडवर्टाइज़मेंट आते हैं वहाँ पे अ, सीपीसी जो है ज़्यादा मिलती तो इस चक्कर में आके मैंने
हाँ जी। तो आप मतलब ट्रेंड की तरफ चले गए, जो यूट्यूब पे बताया जा रहा है उसकी तरफ चले गए, बजाय कि जो आपकी स्ट्रेंथ है, जो आपको ऑलरेडी पता है वो यूज़ करने के।
एग्ज़ैक्टली मेरा यहाँ पर ये मैं कहूँगी कि मेरा यहाँ पे सबसे बड़ा लूप फ़ोल्ड जो है मेरा यही रहा यहाँ पर कि मैंने किसी की बातों में आके वो चीज़ें देखकर मैंने वो चीज़ स्टार्ट
तो आपने जो इस पे ये सारा कंटेंट लिखा है, ये खुद से लिखा है या कैसे आप कंटेंट राइटिंग की, जैसे आप ऑथर हो तो आपको कंटेंट राइटिंग का तो अच्छे से पता होगा, तो जो ये आर्टिकल्स हैं जितने भी आप खुद से लिखते थे या आपने जैसे यूट्यूब में बताते हैं वीडियोस में कि यहाँ से लिख लो, वहाँ से लिख लो, कॉपी पेस्ट कर लो, वैसा कुछ काम किया है इसमें?
देखिए एक्चुअली कंटेंट राइटिंग क्या होता है कि आपके दिमाग में, मन में कोई बातें चल रही हो एंड उसको आप अपने एक्सपीरियंस से राइट डाउन कर रहे हो।
हाँ जी, बिल्कुल।
तो कंटेंट राइटिंग में 2 चीज़ें बहुत इम्पोर्टेंट है कि आपको लिखना आना चाहिए, प्लस आपको जैसे आपका एक मैंने वीडियो देखा था वो मुझे बहुत अच्छा लगा था कि उसमें नॉलेज भी होना चाहिए।
हाँ जी।
तो मेरा पहला पॉइंट तो यहाँ पे फुलफिल होता है कि मुझे लिखना तो आता है, बट मेरा उस चीज़ में इंटरेस्ट ही नहीं है। मुझे फाइनेंस में कहना चाहिए कि एफ मतलब मेरे लिए काला अक्षर भैंस भरा। फाइनेंस की ना तो मुझे कुछ समझ है उसमें और मतलब मैं खुद अगर मेरे आर्टिकल लिखने जाऊँ मुझे बोरियत होती
ओके, तो हम्म। तो आपने अ, फिर मतलब एआई टूल्स का यूज़ किया होगा, जैसे बताते हैं वीडियोस में।
हाँ, मैंने यहाँ पे कुछ अ, क्रिए हाँ, मैंने यहाँ पे वही अ, देखा था कि चैटजीपीटी को यूज़ करके कैसे आर्टिकल लिखा जाता है।
हम्म, हम्म, हम्म।
मतलब बस ए उसको टाइटल लिख दो एंड वो
क्योंकि जब ये चैट जीपीटी आया था, हाँ जी, हाँ जी, जब ये चैट जीपीटी आया था उसके बाद इतनी लगातार वीडियोस आ रही थी चैट जीपीटी पर कि बस चैट जीपीटी यूज करो और आर्टिकल लिखो और लाखों कमाओ।
हाँ, उसका मैंने भी देखा था वहाँ पे राहुल उपमन्यु की मैंने वीडियो देखी थी एंड वहाँ से मैंने सीखा था कि कैसे एक आर्टिकल चैटजीपीटी से लिखवाया जा सकता तो इनिशियल की मेरे कुछ आर्टिकल्स है उसी तरीके के हैं, बट फिर जब मैंने खुद मेरे आर्टिकल पढ़े तो मुझे ना उसमें आप ये समझ लो कि मैं इंट्रो बड़ी मुश्किल से पढ़ पाती।
ओके, ओके। जो डिज़ाइन है वो मुझे आपका बहुत अच्छा लगा, कलर भी बहुत अच्छे हैं, ठीक है, मगर मुझे इसमें कुछ चीज़ें, एक सबसे बड़ी जो मिस्टेक आपकी मुझे ये लगी ना कि क्योंकि उसका रीज़न मुझे पता लग गया, मैं आपसे पूछने वाला था बट मुझे उसका रीज़न पता लग गया कि आपने खुद कहा कि फाइनेंस में आपका इंटरेस्ट नहीं है, है ना, बट फिर भी आपने सीपीसी हाई मिलेगा और ये सारी चीज़ें ऐसी देखकर फाइनेंस नीश में स्टार्ट कर लिया, इसीलिए आप रेगुलर पोस्ट नहीं कर पाए, है ना, कंसिस्टेंसी नहीं बना पाए अपने इस ब्लॉग पे। एक सबसे बड़ी मिस्टेक तो आपकी इसमें ये रही। दूसरी मिस्टेक की जो परमालिंक होता है उसमें कभी भी ईयर मेंशन नहीं करते। अच्छा, वेब स्टोरी, वेब स्टोरीज भी आपने काफी बनाई है, एक थर्टी वन, तो ये वेब स्टोरीज वगैरह की वीडियोस देख के भी आपने वेब स्टोरी पे काम किया होगा, है ना?
ए हाँ, मैं सतबीर डुल जी की जो सतबीर टॉक्स की जो चैनल है, उनके मैं देखती हूँ और मैंने वहाँ से अ, ये सीखना शुरू किया।
ये जो जी ट्रांसलेट लगाया शायद आपने, है ना, ये भी यूट्यूब की वीडियोस देखकर ही लगाया होगा।
हाँ, ये सब मैंने ट्यूटोरियल देख-देख के ही लगाया।
तो इसमें आपने जैसे इतनी सारी कैटेगरीज लगाई हैं affiliate marketing, blogging, digital और ये सब। तो मैं आपको ना एक सजेशन दूँगा कि मनी माउ जैसे आपने इसका नाम रखा, मुझे बहुत अच्छा लगा नाम ये ना, आप इस वेबसाइट को बहुत आराम से इस पे काम करके ना इसको बहुत अच्छा सेल आउट कर सकते हो इस वेबसाइट को, अगर आपने कभी करना हो और अगर आपने ब्रांड बनाना तो इसको ब्रांड भी बना सकते हो। इस पे थोड़ा काम करना पड़ेगा आपको।
नहीं, मैं इसको सेल आउट तो नहीं मैं इसको सेल आउट तो नहीं करूँगी कि ये ये फ ये नाम मेरे फादर का दिया हुआ है, इसीलिए मैं उनकी ब्लेसिंग समझती हूँ हमेशा एंड मैं इस पे वर्किंग करूँगी बट जैसे मैंने अभी आपका ला जो लेटेस्ट जो अ, लास्ट वीडियोज़ देखे थे मैंने आपके, जिसमें कंटेंट राइटिंग की आपने जो सीरीज़ स्टार्ट करी मुझे बहुत अच्छी लगी उसमें एंड उसको देखने के बाद ही मुझे समझ में आया कि कंटेंट राइटिंग जो blogging में होती है, वो क्या तरीका हो
बिल्कुल। हाँ जी, हाँ जी। मैं इसीलिए आपको ये सजेस्ट करूँगा कि आप ना अपनी नीश को नैरो डाउन कर दो। अब जैसे मैं आपका ही जो प्रोफेशन का एग्जांपल ले लूँ कि जैसे आपने बताया कि आप ऑथर हो, वेडिंग रील्स वगैरह या और जो इन्फ्लुएंसर्स हैं उनकी रील्स वगैरह एडिट करते हो, है ना? तो आप वो चीजें सिखा सकते हो यहाँ पे, उनसे पैसा कैसे कमाए, है ना? रील्स कैसे एडिट करनी है, क्लाइंट कैसे लेके आने हैं, नेटवर्क कैसे बनाना है, टीम कैसे बनानी है। आप इसको अपना एक ब्रांड बना सकते हो। आप इस पे काम करके जैसे आपके पास क्लाइंट्स आते हैं तो इससे एक एस्टेब्लिश भी होगा, आपका खुद का ब्रांड एस्टेब्लिश होगा कि आप क्या करते हो, क्या बताते हो, एक पूरा पोर्टफोलियो बन जाएगा आप, है ना?
हुँ, हुँ।
तो आप इस वेबसाइट को
नहीं, लेकिन जैसे ये वाली वेबसाइट का जो थीम है वो तो फाइनेंस का है, उसके लिए मैं एक दूसरा
नहीं, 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 ऐसा कुछ नहीं है, कुछ नहीं है। देखो इस वेबसाइट का मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा, देखो आपका फाइनेंस रिलेटेड जो भी टॉपिक्स होते हैं, जो भी नौ, वो ब्लॉग पोस्ट होते हैं, आपने खुद ने कहा कि आपका उसमें इंटरेस्ट नहीं है, है ना? आपका stock market tips, investment strategy, finance career, इन चीजों में आप तब अच्छे से लिख पाओगे जब आपको इसके पीछे का कोई एक्सपीरियंस हो। वाई एम वाई एल में ये आती हैं सारी चीजें, है ना? तो ऐसी एसिक में आप अगर काम करोगे ना और आपके पास कोई इसका एक्सपीरियंस नहीं है अच्छा, तो ये चीज कभी रैंक नहीं होगी।
एग्ज़ैक्टली।
मैं आपको जो सजेस्ट करूँगा ना, आपकी वेबसाइट देख के वो ये सजेस्ट करूँगा, आप इस मनी माउ को ना ये चीज बना लो, आप जो काम कर रहे हो, बुक लिखते हो, ऑथर हो, वेडिंग चीजें हो गई, इन्फ्लुएंसर की रील्स हो गई, उनके थ्रू पैसा कैसे कमाएँ, वो एक बहुत ही डीप डाउन नीश हो जाएगी, बहुत ही नैरो नीश हो जाएगी जिसपे कोई काम नहीं कर रहा, बहुत कम लोग काम कर रहे हैं इस ऐसी चीज पे।
हुँ, हुँ।
तो ये एक तरीके से आपका खुद का ब्रांड, हाँ, ये एक तरीके से आपका ब्रांड भी बन जाएगा, है ना?
राइट, ये वाक़ई अच्छा आइडिया बताया आपने मुझे।
और ये अ, आप मनी माउ के अपने सोशल हैंडल्स बना के वहाँ पे भी आप अपने काम को, अपने पोर्टफोलियो को आप दिखा सकते हो। और इससे क्या होगा कि आपको सिर्फ एसईओ पे डिपेंड भी नहीं रहना पड़ेगा। आप अपनी सोशल प्रोफाइल्स बनाओगे इंस्टाग्राम की, फेसबुक की, यूट्यूब की, मनी, मनी माउ के नाम से, और वहाँ पे आपने जैसे किसी की रील एडिट की, किसी की वेडिंग सिनेमैटिक वीडियो एडिट की, म्यूजिक एल्बम एडिट की, है ना, कोई ऑथर, कोई बुक लिखी, उस बुक से आपने अमेज़न पे डाल के बुक से कितने पैसे कमाए, है ना, बुक को कैसे डालना है, ये सारी चीजें जब आप अपने इंस्टाग्राम या फेसबुक, यूट्यूब पे शॉर्ट्स के रूप में बताओगे, बनाओगे, और वहीं पे आप ये भी बोलोगे कि इसको आपने अगर आपने डिटेल में पढ़ना है कि मैंने कैसे क्या किया, क्या क्या किया, तो आप मनी माउ डॉट कॉम पे जा सकते हो।
हुँ, हुँ, हुँ।
वहाँ से आप सोशल ट्रैफिक भी अपनी इस वेबसाइट पे ला सकते हो। तो फिर आपका एसईओ से कोई लेना देना नहीं रहेगा, है ना। और जैसे जैसे आपके क्लाइंट्स बढ़ेंगे, क्योंकि अभी आपने कहा कि आप एक नेटवर्क के साथ काम करते हो, है ना, आपकी टीम है, ये बहुत अच्छा रहेगा कि आप इसको अपना एक ब्रांड बना लो, अपना खुद का एक वो बना लो, बजाय कि इसमें कुछ भी पोस्ट करने के।
हुँ, हुँ। इस पॉइंट में तो मैं आपको मतलब बाय हार्ट जो है एक थैंकफुल करना चाहूँगी क्योंकि आपने पता है इसका पूरा पर्सपेक्टिव मेरा चेंज कर दिया। मुझे लग रहा था कि अरे डोमेन मेरा वेस्ट हो गया है, मैं इस पे काम नहीं कर सकती हूँ, बट आपने जो थॉट मुझे दिया है ना बहुत अच्छा दिया है कि मैं अपने फील्ड से इसको कैसे कनेक्ट कर सकती
हाँ बिल्कुल, क्योंकि मुझे ये नाम बहुत अच्छा लगा। और क्यों अच्छा लगा मैं आपको बताता हूँ। देखो आपने, अ, अब इस, अ, वेबसाइट में क्या गलतियां हैं क्या नहीं है, रिव्यू वगैरह पे मैं नहीं जाऊंगा क्योंकि मुझे जरूरत नहीं महसूस हो रही है अब उस रिव्यू की। और ये जो मनीमा मुझे क्यों अच्छा लगा, मैं आपको कुछ वेबसाइट्स दिखाता हूँ। देखो she knows S U करके एक Female Blogger हैं, फॉरेन की ब्लॉगर हैं।
हम्म,
आप इनकी वेबसाइट पे जाना, ये वेबसाइट दिख रही है आपको स्क्रीन पे?
हाँ दिख रही है मुझे।
इनकी वेबसाइट पे जाना, इनकी, अ, ब्लॉग पोस्ट रीड करना, कभी-कभी जब भी आपका मन करे कर सकते हो। इनका यूट्यूब चैनल भी है। ये मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि आप एक कनेक्ट, क्योंकि देखो एक वो होता ही है, चाहे वो कोई, कोई कितना भी कह ले, बट एक वो होता है कि जैसे मैं अगर लड़का हूँ तो मैं अगर किसी, अ, उसकी वीडियो देखता हूँ किसी लड़के की कि वो हो रहा है सक्सेसफुल हो रहा है, कुछ हो रहा है, तो वहां से हम मोटिवेट भी होते हैं, कुछ और चीजें भी होती है, है ना। अब आप इतना अच्छा कर रहे हो, आप पहले म्यूजिक एल्बम वगैरह अपना खुद का काम आपने कर रखा है, तो आपने blogging में जाना है तो अगर आपको पता हो कि मेरे तरीके मे, मेरी तरह और कितनी Female Bloggers हैं जो अच्छा काम कर रही हैं, है ना, बाहर इंडिया के बाहर कर रही हैं, इंडिया में कर रही हैं, तो आपको उससे एक अलग मोटिवेशन मिलेगा। ये चीज फैक्ट हो, ये साइकोलॉजिकल ट्रुथ है कि होता है। तो इसको मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप इनकी, अ, ब्लॉग पोस्ट रीड करो, है ना, इनके ब्लॉग्स देखो। अब देखो हर तरीके की चीज हर बंदा बनाता है, इनके चैनल पे भी आपको कुछ वीडियोज ऐसी भी मिल सकती हैं जो आपके, अ, बिल्कुल रिले, रिलेट नहीं करोगे आप जिनसे। लेकिन चीजें हमें हमेशा, मैं हमेशा ये कहता हूँ, कभी किसी के फैन मत बनो, कभी किसी का, अ, किसी को डाई हार्ड वो मत बनो कि भाई मैं तो आपका भक्त हूँ, ये हूँ वो हूँ। चीजें सबकी देखो, फिर अपना दिमाग चला के खुद से चीजें देखो कि मेरे लिए क्या सुटेबल है। और एक ये है travel blogging one zero one dot com. ये दोनों फीमेल क्रिएटर्स मुझे इसलिए अच्छी लगती हैं, इनकी स्टोरी मैं कभी फिर बताऊंगा, अभी तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। नहीं, इन्होंने बहुत, अब इनके नाम देखो आप, हाँ मैं जो बता रहा था मेन चीज वो ये, जैसे she knows S U, कोई बहुत ज्यादा फैंसी नाम भी नहीं है बट एक बहुत ही यूनिक नाम है, बहुत अच्छा नाम है। वैसे ही ट्रैवल blogging, इन्होंने blogging में ही एक जो blogging में अलग अलग बताते हैं कि आप ट्रैवल blogging शुरू कर लो, finance blogging हो गई या कोई और हो गई, तो इन्होंने अपना नाम ही वो रख लिया। जैस-, जब मैंने पहली बार आपका ये ब्लॉग देखा तो मुझे एकदम से स्ट्राइक यही हुआ कि ये नाम बिल्कुल एक, अ, इतना यूनिक और इतना कैची नाम है जो मैंने फॉरेन की ब्लॉगर्स देखी हैं, Female Bloggers देखी हैं या और देखे हैं, उनसे बहुत रिलेट करता है, उनकी साइकोलॉजी से बहुत रिलेट, रिलेट करता है। जिस चीज में ऑलरेडी आपने इतने साल दिए हैं, आपका एक्सपीरियंस जिस चीज में है ऑलरेडी, तो उस चीज पर ही काम करोगे तो आपकी अथॉरिटी और ज्यादा क्रिएट होगी, बजाय कि फिर से स्क्रैच से किसी नए टॉपिक पे काम करो और उस पर करो कि सिर्फ इसलिए कि, अ, कभी ना कभी, अ, पैसे बनेंगे, कुछ बनेंगे।
इसमें ना एक पॉइंट और ऐड करने जैसा है, आप वेबसाइट ओपन करोगे ना उसमें न्यूज न्यूज माउ करके मैंने एक सब डोमेन ओपन किया है।
हाँ जी। ठीक है, न्यूज माउ। हाँ जी, हाँ।
एक्चुअली पता है मुझे न्यूज माउ का यहाँ पे शो करने का पर्पस ये था कि मैं चाहती हूँ वो फीमेल कैंडिडेट्स या वो Female Bloggers जिनको प्लेटफॉर्म नहीं मिल रहा है, सपोर्ट नहीं मिल रहा है, ट्रेनिंग नहीं मिल रही है, तो मैं उनको यहाँ पे ऑफर करती हूँ कि वो आए मेरे साथ ट्रेनिंग करे, मैं उन्हें सिखाऊंगी एंड एडसेंस तो बाद में अर्निंग्स देगा, मैं उन्हें पे पर पोस्ट पे पर स्टोरी पे करूँ।
ठीक है, तो मैं इस वीडियो में जितनी भी अगर कोई हमारी इस वीडियो को जो क्योंकि फीमेल देख रही है, कोई भी अगर हाउस वाइफ है, स्टूडेंट है, कोई भी है, तो मैं उनको सजेस्ट करूंगा कि आप अपनी इनकी मैं श्री साई जी की जीमेल आईडी मेंशन कर दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो वहां पे जो भी फीमेल सब्सक्राइबर्स हैं वो अपना एक सैंपल अगर उन्होंने कुछ लिख के रखा है, है ना, अपने आर्टिकल्स वगैरह भेज सकती हैं इनके पास, और या जो भी आपका जो भी फिल्ट्रेशन का क्राइटेरिया होगा आप उनके साथ देख लेना और आप अपनी टीम बना सकते हो।
डेफिनेटली अगर किसी को, अगर किसी को blogging आती है या नहीं आती है या सोच रही है या वो घर बैठे अर्निंग करना चाहती हो तो हर एक के लिए वेलकम.
और जो मैं ये प्रमोट कर रहा हूँ, है ना, अगर मैं कह रहा हूँ कि अगर कोई फीमेल सब्सक्राइबर तो इनसे कांटेक्ट करे, आपस में टीम बना सकते हो, कम्युनिटी बना सकते हो, वो सिर्फ इनके लिए नहीं है। अब आगे मेरे साथ जो भी मेरे सब्सक्राइबर्स कनेक्ट होंगे, है ना, अगर जैसे मैंने एक परिवर्तन सीरीज भी स्टार्ट की हुई है, उसका रिजल्ट मैं 22 अप्रैल को लेके आऊंगा। कई बार हम ऐसा फील करते हैं कि अगर हम टीम में होते तो बहुत अच्छा काम कर लेते, है ना, कोई अगर साथ बताने करने वाला होता तो शायद हम अच्छा काम कर लेते। तो सिर्फ ये ये अपॉर्चुनिटी सिर्फ इनके लिए नहीं है, ये अपॉर्चुनिटी सबके लिए है, क्योंकि आप सभी ने Decoding Blogging चैनल को यहाँ तक लेके आए हो, 4000 सब्सक्राइबर हमारे होने वाले हैं, तो मेरा भी फर्ज बनता है कि जो भी अगर क्या पता ऐसा हो कि कोई एक मैं सिटी का नाम लूं और उस सिटी के ही क्या पता 4-5 लोग आपस में ही निकल जाएं, पड़ोस के निकल जाएं या थोड़ी दूर के निकल जाएं, या फिर कुछ ऐसे ऐसा किसी का आपस में कनेक्शन बन जाए, अच्छी टीम बन जाए, तो उसमें मेरी कोई मेरा कुछ नहीं जाता, मेरी कोई मेहनत नहीं लगती, मुझे सिर्फ आके बोलना है। इससे एक बेनिफिट ये भी होता है कि मान लीजिए अगर जैसे आज मैंने आपका नाम लिया और जो फीमेल सब्सक्राइबर्स हैं उनको आपका रेफरेंस दिया, ऐसे ही अगर मैं कल परसों जो भी और भी किसी के साथ पॉडकास्ट करूंगा तो उनमें मैं किसी का नाम लूंगा, तो कई बार क्या होता है रिलेशन इतने अच्छे बन जाते हैं तो आप होस्टिंग वगैरह में कंट्रीब्यूट कर सकते हो। जरूरी नहीं है कि एक ही बंदा 3000 बियर करेगा, है ना, तो आपस में अगर टीम आपकी अच्छी बनती है तो आप होस्टिंग के आपस में कंट्रीब्यूट कर सकते हो। तो एक वो कनेक्शन स्टैब्लिश करने के लिए, वो एक कम्युनिटी क्रिएट करने के लिए वो चीज सबको अपॉर्चुनिटी मिलेगी और कह सब कह पाओगे कि हाँ हमने Decoding Blogging चैनल की वीडियोस देखकर सिर्फ और सिर्फ वीडियोस ही नहीं देखी है, उनसे हमें हमें हमारे साथ लोग कनेक्ट हुए हैं, हमारा नेटवर्क बना है, हमने कुछ सीखा है। अगर किसी और को भी अपनी स्टोरी शेयर करनी हो या अपने बारे में बताना हो, है ना, और अपना कोई सक्सेसफुल या फिर अनसक्सेसफुल ब्लॉग या कुछ भी कैसी भी स्टोरी blogging से रिलेटेड कुछ कहना हो, बताना हो, कुछ अच्छा कर रहा हो वो, तो वो मुझे इंस्टाग्राम पर डीएम कर सकता है, मुझे मेल कर सकता है और कमेंट में तो आप बता ही सकते हो। हाँ जी साई श्री जी, लास्ट में बताइए आप क्या कहना चाहते हो?
देखिए लास्ट में मैं यही बोलना चाहूंगी कि जब मिसगाइड करने वाले करने से पहले नहीं सोच रहे हैं तो फिर हम गाइड करने के पहले क्यों सोचें।
थैंक यू सो मच, आपने इतना टाइम निकाला, मुझे भी मौका मिला कि हाँ मैं हमारे एक और सब्सक्राइबर की अच्छे से हेल्प कर पाऊँ, क्योंकि लास्ट जो मैंने वीडियो की थी एक इलेवेंथ क्लास के बच्चे के साथ की थी, वो जिस तरह से उसका माइंड वॉश हो रखा था न्यूज़ साइट्स को लेकर, अभी वो 2 महीने और देगा उस पर और फिर उसके बाद डिसाइड करेगा कि उसको क्या करना नहीं करना है।
हम्म।
आज आपसे बात हुई और मुझे बहुत अच्छा लगा।
ओके, एंड आपका भी मोस्ट थैंकफुल कि आपने मेरे कमेंट्स पे रिप्लाई दिया, मुझे अटेंड किया एंड मुझे आपके चैनल पे इनवाइट भी किया।
किसी और को अगर कुछ अपनी स्टोरी शेयर करनी हो, कुछ भी करना हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक्स हैं, इंस्टाग्राम का भी है, आप मुझसे बात कर सकते हो, मुझसे कनेक्ट कर सकते हो।